अधिक खबरों के लिए सब्सक्राइब भीजिए न्यूस टाइम्स 24 को और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आपको मिल सके वीडियोज और न्यूस अपडेट सबसे पहले देश के अंदर अब इंतिसार है कि कब राम मंदिर पर फैसला आएगा ज़ादतर लोगों का मानना है कि इस बार फैसला राम मंदिर के पक्ष में आने की उमीद है तो वहीं एक पक्ष ऐसा भी है जिसको लगता है कि सुप्रीम कोट का जो भी फैसला होगा वह सब को मानने होगा लेकिन इन सब के बेच कहीं शान्ती बैठक चल रही है तो कहीं कोट के फैसले पर मंधन हो रहा है कि आखिर कोट क्या फैसला देने वाला है इन सब के बाद देश के प्रधार्मिंठी नेंडर मोदी का बयान भी काफि माएने रखता है कुछ दिन पहले पृधार्मिंटी ने इन्दरमोधी ने मन के बात में इस पात का जिक्र किया था एक बार सुनिए क्या कुछ कहा पृधार्मिंटी नेन्दरमोधी ने साथियों मुझे याद है कि सितंबर 2010 में जब राम जन्ब भूमी पर इलाबाद हाई कोट ने प्रफैसला सुनाया जरा उन दिनों को याद कीजिए कैसा माहोल था भाती भाती के कितने लोग मैदान में आ गए थे कैसे कैसे इंट्रेस्ट ग्रूप उस परिस्तितियों का अप उने अपने तरीके से फायदा उठाने के लिए खेल खेल रहे थे माहोल में गर्माषट परदा करने के लिए किस-किस प्रकार की भाशा बुली जाती थी भिन्ड भिन्ड स्वरों में तीखा भरन भरने का भी प्रयास होता हो था कुछ बयान बाजों ने और कुछ बड़ब रहा लेकिन जैसा ही फैसला आया एक आनंद दायक आश्चेरे जनक बढ़लाव देश ने महसूस किया एक तरफ दो हपते तक गर्माहट के लिए सब कुछ हुआ था लेकिन जब राम जन्म भूमी पर फैसला आया तब सरकार ने राजनितिक दलों ने सामाजिक संगठनों ने मुलित और संयमित बयान दिये महोल से तनाव कम करने का प्रयाद लेकिन आज मुझे वो दिन बराबर याद है जब भी उस दिन को याद करता हूं मन को खुशी होती है न्याय पालिका की गरीमा को भाहती गवरोप्रण रुप से सम्मान दिया और कहीं पर भी गर्माहट का तनाव का माहूल नहीं बनने दिया ये बाते हमेशा याद रखनी चाहिए यह हमें बहुत ताकत देती है वो दिन वो पल हम सब के लिए एक करतव्य बोध है एक ताका स्वर देश को कितनी बिड़ी ताकत देता है उसका ये उधारन है